नमस्कार दोस्तों, bar to bench academy में आप सबका हार्दिक स्वागत है। आज हम चर्चा कर रहे हैं उत्तर प्रदेश Panchayat raj अधिनियम 1947 की सेक्शन 108, 109 एंड 109A के संदर्भ में। दोस्तों, हम लोग बेयर एक्ट से पढ़ाई करेंगे, तो कृपया आप लोग अगर अभी तक बेयर एक्ट नहीं निकाले हैं तो वीडियो को यहीं पर रोककर वीडियो बेयर एक्ट में ये सेक्शन खोल लीजिए। सबसे पहले हम आते हैं धारा 108 पर। दोस्तों, ये धारा 108 अद्भुत है, बहुत महत्वपूर्ण है। इसमें कह रहे हैं पंचायतों को सहायता देने तथा अपराधों के संबंध में पुलिस की शक्तियां एवं कर्तव्य, powers and duties of police in respect of offences and assistance to panchayat. पहले इसे बेयर एक्ट से पढ़ लेते हैं, फिर इसको समझने की कोशिश करेंगे। पुलिस का प्रत्येक अधिकारी किसी ऐसे अपराध की जो इस अधिनियम के या इसके अधीन बनाए गए किसी नियम अथवा उपविधि के विरुद्ध किया गया हो और जिसकी उसे जानकारी हो जाए, सूचना तत्काल ग्राम Panchayat को देगा और ग्राम Panchayat और न्याय Panchayat के समस्त सदस्यों तथा सेवकों को उनके विधि सम्मत अधिकार के प्रयोग में सहायता देगा। मतलब आप ये देखिए कि पुलिस का प्रत्येक अधिकारी अगर उसे ये सूचना मिलती है, उसे ये जानकारी होती है कि उत्तर प्रदेश Panchayat raj अधिनियम 1947 के अंतर्गत कोई अपराध हुआ है, तो इसकी सूचना तत्काल पुलिस ग्राम Panchayat को देगी। मतलब आप बात समझ रहे हैं, अगर पुलिस को यह सूचना मिलती है कि कोई अपराध इस अधिनियम के अंतर्गत हुआ है या इसके नियम या उपविधि के अंतर्गत हुआ है, तो पुलिस का प्रत्येक अधिकारी उसकी सूचना तत्काल तत्काल ग्राम Panchayat को देगा। यहां पर पुलिस की लायबिलिटी बना दी गई है और ग्राम Panchayat और न्याय Panchayat के समस्त सदस्यों और सेवकों को उनके विधि सम्मत अधिकार के प्रयोग में सहायता देगा। मतलब यहां पर पुलिस ग्राम Panchayat के जो भी मेंबर्स हैं, जो भी सेवक हैं, उनको सहायता देगी। तो आप इसका महत्व समझ रहे हैं ना कि अगर इस अधिनियम के अंतर्गत कोई भी सूचना पुलिस को प्राप्त होती है तो वो ग्राम Panchayat को देगी और ग्राम Panchayat की मदद करेगी। यहां पर पुलिस की लायबिलिटी बना दी गई है। ऐसे ही अब आते हैं धारा 109 पर। धारा 109 पहले पढ़ लेते हैं। यदि न्याय Panchayat की अधिकारिता के संबंध में अथवा दो या दो से अधिक ग्राम Panchayat के बीच अथवा ग्राम Panchayat और नगर Panchayat अथवा नगर पालिका अथवा जिला Panchayat के बीच कोई विवाद उत्पन्न हो तो उसे नियत प्राधिकारी को अभिदिष्ट किया जाएगा, जिसका निर्णय अंतिम होगा और उस पर किसी विधि न्यायालय में आपत्ति नहीं की जाएगी।
इसमें क्या कह रहे हैं कि अगर न्याय Panchayat की अधिकारिता के संबंध में कोई विवाद उत्पन्न होता है कि जैसे दो या दो से अधिक ग्राम Panchayat है उनके बीच में विवाद उत्पन्न हो गया, या फिर किसी ग्राम Panchayat और नगर Panchayat के बीच में विवाद उत्पन्न हुआ, या ग्राम Panchayat और नगर पालिका के बीच में विवाद उत्पन्न हुआ, या ग्राम Panchayat और जिला Panchayat के बीच में कोई विवाद उत्पन्न हुआ, तो उसे प्रेस्क्राइब्ड अथॉरिटी को रिफर कर दिया जाएगा और प्रेस्क्राइब्ड अथॉरिटी का निर्णय अंतिम होगा और उस पर किसी विधि न्यायालय में आपत्ति नहीं की जाएगी। अब आते हैं सेक्शन 109 ए पर। इसमें अभिलेखों की अभिरक्षा और उन्हें प्रमाणित करने के ढंग का वर्णन किया गया है। Custody and mode of proof of records. पहले इसे बेरक से पढ़ लेते हैं, फिर इसे समझेंगे। इसमें कह रहे हैं कि इस अधिनियम के किसी अन्य उपबंध में किसी प्रतिकूल बात के होते हुए भी ग्राम Panchayat के सभी अभिलेख उसके सचिव की अभिरक्षा में रहेंगे। देखिए दोस्तों, ये वाली जो लाइन है ये प्रारंभिक परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत महत्वपूर्ण है और मैं मानता हूं कि अगर इस पर क्वेश्चन आ जाए तो 100 में से 75 बच्चे गलत कराएंगे। अगर परीक्षा में ये प्रश्न आए कि ग्राम Panchayat के अभिलेख किसकी अभिरक्षा में रहते हैं, प्रधान की अभिरक्षा में, सचिव की अभिरक्षा में, नियत प्राधिकारी की अभिरक्षा में, ग्राम Panchayat की अभिरक्षा में, तो इसका उत्तर होगा सचिव की अभिरक्षा में रहते हैं। लेकिन इसे 75% बच्चे, मैं पूरे विश्वास से कह रहा हूं, गलत कराएंगे। इसलिए आप इस बात को याद रखिएगा कि all records of a gram panchayat shall be in the custody of its secretary. Okay, आगे पढ़ते हैं। सचिव आवेदन करने पर और ऐसी फीस के भुगतान करने पर जैसी नियत की जाए किसी व्यक्ति को ऐसे किसी मुहर अभिलेख की प्रति देगा और उसे अपने हस्ताक्षर और ग्राम Panchayat की मुहर के सत्य प्रतिलिपि के रूप में प्रमाणित करेगा। मतलब अगर कोई व्यक्ति अभिलेख की प्रति चाहता है कि प्रमाणित प्रति उसे मिले, तो वह सचिव महोदय को एक एप्लीकेशन देगा, उसके संदर्भ में फीस का भुगतान करेगा, तो सचिव महोदय उसे एक अभिलेख की प्रति दे देंगे, उस पर अपने हस्ताक्षर कर देंगे, ग्राम Panchayat की एक मुहर लगा देंगे और फिर वह प्रतिलिपि सत्य प्रतिलिपि के रूप में प्रमाणित हो जाएगी। आगे उपधारा दो में कह रहे हैं कि ग्राम Panchayat के किसी अभिलेख की सम्यक रूप से प्रमाणित प्रति को अभिलेख के अस्तित्व के प्रथम दृष्टया साक्ष्य के रूप में स्वीकार किया जाएगा। A duly certified copy of any record of a gram panchayat shall be received as prima facie evidence of the existence of the record. मतलब जो ग्राम Panchayat का अभिलेख है, रिकॉर्ड है, उसकी जो सर्टिफाई कॉपी है उसको प्राइमा फेसी एविडेंस माना जाएगा और प्रत्येक बाद में साक्ष्य के रूप में उसी सीमा तक ग्रहण किया जाएगा जहां और जिस सीमा तक मूल अभिलेख यदि प्रस्तुत किया जाता ऐसे विषयों को प्रमाणित करने के लिए ग्राह्य होता। यानी कि जिस सीमा तक मूल अभिलेख ग्राह्य होता उसी सीमा तक ये सर्टिफाइड कॉपी भी ग्राह्य होगी और प्रथम दृष्टया साक्ष्य के रूप में स्वीकार की जाएगी। ग्राह्य मतलब समझ रहे हैं ना, एडमिसेबल। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि आपको मेरा आज का प्रयास अच्छा लगा होगा। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो कृपया मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। धन्यवाद।